आज हम इस वीडियो में गैफी और उसके दोस्त अप्पू और बबलू द्वारा एकता में बल की एक दिलचस्प कहानी सुनेंगे। आओ इस पत्थर को सड़क के बीच से मिलके हटाएँ। अरे ये तो मैं अकेले ही कर दूँगा। अप्पू अपनी ताकत पर ज़्यादा घमंड नहीं करते। अगर कमज़ोर मिल जाएँ तो वो बड़ी से बड़ी मुश्किल भी हल कर लेते हैं। क्या मतलब गैफी? आओ तुम्हें एकता में बल नाम की एक कहानी सुनाती हूँ। उसके बाद तुम दोनों मेरी बात का मतलब समझ जाओगे। एक बार की बात है, कबूतरों का एक झुंड था। कबूतरों का झुंड अपने राजा के साथ खाने की तलाश में रहता था। एक दिन एक शिकारी ने एक पेड़ के नीचे कुछ चावल के दाने रखकर कबूतरों को पकड़ने के लिए एक जाल बिछाया। कबूतर चावल के दाने देखकर उन्हें खाने के लिए नीचे उतर गए और जाल में फंस गए। उन्होंने जाल से निकलने की बहुत कोशिश की, लेकिन नहीं निकल पाए। तभी कबूतरों के राजा को एक विचार आया। उसने सारे कबूतरों से कहा कि अगर वे सभी एक साथ बल लगाकर उड़ने का प्रयास करें तो वे जाल को साथ में लेकर उड़ सकते हैं। सारे कबूतरों ने अपनी राजा की बात मानी और वैसा ही किया। सभी मिलकर जाल को साथ लेकर उड़ गए। शिकारी ने जब कबूतरों को जाल के साथ उड़ते देखा तो वो हैरान रह गया। कबूतर उड़ते उड़ते अपने मित्र चूहे के पास पहुँचे। चूहे ने तुरंत ही अपने दांतों से जाल काट दिया और सारे कबूतर मुक्त हो गए। क्या बात है गैफी, कहानी तो बहुत मज़ेदार थी। अब मैं समझ गया गैफी कि एकता में बहुत बल है। कोई बात नहीं अप्पू, बबलू और अप्पू, चलो इस कहानी से जुड़ा एक खेल भी खेलते हैं। क्या तुम मुझे बता सकते हो कि इस कहानी के किरदार कौन है? हाँ, कबूतर। बच्चों, क्या आप इस कहानी में और कौन-कौन से किरदार थे बता सकते हैं? बिल्कुल सही, चूहा और शिकारी। अब ये बताओ ये घटना कहाँ हुई? ये घटना जंगल में हुई थी। सही जवाब बबलू। बच्चों, क्या बता सकते हैं ये घटना और कहाँ हुई थी? आपने बिल्कुल सही सोचा, ये घटना एक पेड़ के नीचे भी हुई थी। अब मैं तुम्हें कहानी के तीन हिस्सों के बारे में बताता हूँ। कहानी की शुरुआत में कबूतर खाने की खोज में उड़ रहे थे। कहानी के बीच में कबूतर जाल में फंस गए। बच्चों, क्या बता सकते हैं कहानी के अंत में क्या हुआ था?
बहुत बढ़िया। कहानी के अंत में सभी एक साथ जाल लेकर उड़ गए और चूहे ने जाल काटा। बच्चों, थी ना ये कहानी मज़ेदार? अब आप भी अपनी नोटबुक में इस तरह का एक टेबल बनाएँ। इस टेबल में कहानी में आए हुए किरदार, सेटिंग, शुरुआत, बीच और अंत का चित्र बनाएँ और लिखें। आप अपना उत्तर अपने दोस्तों और परिवार के साथ साझा करें।